रिलीफ उच्चावच, लैंड से एसोसिएट करता है सॉइल, सेकेंड पॉइंट सॉइल, और थर्ड पॉइंट है क्लाइमेट। तीनों फैक्टर्स को आप अगर हिमालय के कॉन्टेक्स्ट में जानते हैं तो इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। बताओ कितना इजी है। हाँ, मैंने क्या कहा आपसे कि अगर हिमालय के कॉन्टेक्स्ट में आप इन तीनों कंपोनेंट्स को जानते हो तो आपका आंसर हो गया। और ये मैंने कोई किला नहीं जीता है, और इतना अगर आप काम करते हो तो आप भी कोई किला नहीं जीत रहे हो। थोड़ा सा ही तो सोचा है ना हमने, और उससे आंसर हमें मिल गया। इसके बाहर कुछ लिखना भी नहीं है, इसके बाहर और कुछ नहीं लिखना है। क्वेश्चन ये आ सकता है कि शुगर केन, क्या बोलते हैं इसको, गन्ना, Sugar cane production highest UP में क्यों होता है? या क्वेश्चन हो सकता है कि why the best quality of sugar cane is produced in the South Indian states. Best quality, I am not talking about highest production. Highest production अलग चीज है, बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्टिविटी से एसोसिएट करता है, प्रोडक्टिविटी कितना उसकी उत्पादकता है। क्वेश्चन ये हो सकता है। अब गुरुजी हमेशा साथ में तो नहीं रहेंगे, उस केस में भी पॉइंट क्या होगा, यही होगा। दुनिया कहती है कि UPSC का सिलेबस बहुत बड़ा है, UPSC क्या पूछ लेती है कुछ समझ में नहीं आता। हमें तो लगता है कि UPSC का सिलेबस बहुत छोटा है और वो जो भी पूछती है उस सभी का आंसर उस छोटे सिलेबस से दिया जा सकता है। लेकिन हम पढ़ क्या रहे हैं, हमारी पढ़ने की डायरेक्शन क्या है, हम सोच क्या रहे हैं। जब हम हिमालय पढ़ते हैं तो हम ये देखते हैं कि हिमालय में ट्रांस हिमालय है, ट्रांस हिमालय में क्या है, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, ये पढ़ते हैं हम। The highest peak of India is located in Karakoram, that is Mount K2, 8611 meter altitude. ये पढ़ते हैं हम। Latitudinal classification of the Himalayas, that is the Shivalik, Lesser and Greater. The highest peak of the world is located on the Greater Himalayas in Nepal, that is Mount Everest, 8,848 meter. ये पढ़ते हैं।
और इससे भी ज्यादा अगर पढ़ा हमने तो कॉन्सेप्ट क्या समझते हैं? हम ये समझते हैं कॉन्सेप्ट में। मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूं, आज मेरी फर्स्ट क्लास है और जिस दिन लास्ट क्लास होगी मैं उस दिन तक ये बताऊंगा कि पढ़ना कैसे चाहिए। और अगर आपने वो सीख लिया तो मेरी जरूरत खत्म। और अगर हिमालय को कोई कॉन्सेप्चुअली पढ़ना चाहता है तो क्या पढ़ेगा कि कैसे बना है ये प्लेट टेक्टोनिक्स, है ना। दो प्लेटें टकरा गई, एक का नाम यूरेशियन, दूसरे का इंडो ऑस्ट्रेलियन। यूरेशियाई और भारतीय ऑस्ट्रेलियाई प्लेट के टकराने से या फिर चाइनीज एंड इंडियन प्लेट के टकराने से हिमालय बन गया, है ना। इसको कॉन्सेप्ट मान लेते हैं। लेकिन जब हिमालय का सेगमेंट आप पढ़ते हो तो वो देखना चाहिए हमें कि हिमालय किस तरह से इंडिया को इन्फ्लुएंस कर रहा है, वो कैसे चाइना को इन्फ्लुएंस कर रहा है, कैसे खुद को इन्फ्लुएंस कर रहा है। हम ये पढ़ते नहीं है। हम ये नहीं पढ़ते हैं कि <clears throat> how the Himalayan mountain system is responsible for determining the social condition of India, how the cultural separation is possible with the presence of Himalayas. समझ में आया क्या कह रहा हूं मैं? Social cultural separation of India from Asia. <coughs> Cultural separation, cultural separation <coughs> of India from remaining part of Asia and world. Himalaya Asia या वर्ल्ड से हमारी कल्चर को सेपरेट करने में क्या रोल प्ले करता है, हम ये नहीं पढ़ते हैं। UPSC क्वेश्चन आगे ऐसे पूछने जा रही है और उसने ऐसा मैसेज हमें लिख के नहीं दिया है, इनडायरेक्टली बताया है क्वेश्चन पूछ के कि मैं ऐसे क्वेश्चन आगे पूछूंगा, अनुमानों के आईने में छोड़ दिया है। ये क्वेश्चन मैं आगे ऐसे पूछूंगा। कल्चरल सेगमेंट के साथ में वो आपसे इकोनॉमिक सेगमेंट की बात भी कर सकता है, इकोनॉमिक कंडीशंस के लिए भी, ये पॉलिटिकल सेगमेंट्स की बात कर सकता है, इन्वायरमेंटल सेगमेंट्स की बात कर सकता है, क्लाइमेटिक सिस्टम की बात कर सकता है। जैसा क्लाइमेट इंडिया का है, वर्ल्ड में ऐसा क्लाइमेट और किसी का नहीं है। और इंडिया एक ऐसा कंट्री है जिसमें दुनिया का सभी क्लाइमेट पाया जाता है। इंडिया एक ऐसा कंट्री है जिसमें वर्ल्ड का सभी टाइप का क्लाइमेट मिलता है, tropical, temperate, polar, right, highland climatic zones, highland मतलब माउंटेनियस, उसके बाद arid, semi arid, sub humid, humid and wet. जितने भी टाइप के क्लाइमेट की बात करते हैं आप, वो सब इंडिया में है। कैसे पता चलता है? कैसे पता चलता है भाई? क्योंकि ट्रॉपिकल एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट है, है ना, कोस्टल रीजन्स में, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, और डेजर्ट भी है वेस्ट में, एरिड हो गया। डेजर्ट एक ही नहीं है, डेजर्ट बेसिकली टेम्परेचर के बेसिस पे टू टाइप्स का होता है, मरुस्थल, मरुस्थल एक गर्म होता है, दूसरा ठंडा होता है, हॉट एंड कोल्ड। कोल्ड भी है इंडिया के पास, कहां? लद्दाख में। लद्दाख में कोल्ड डेजर्ट भी है। जहां आप हो ये ह्यूमिड क्लाइमेट है, जहां से मैं हूं वो सब ह्यूमिड है। और थोड़ा और आगे जाएंगे तो सेमी एरिड राजस्थान के पास, गुजरात के पास, और राजस्थान गुजरात का एक्सट्रीम वेस्ट देख लेते हैं तो एरिड हो जाता है, डेजर्ट। एरिड मतलब ड्राई, शुष्क प्रकार की जलवायु। समझ में आया? तो हिमालय का तो कोई रोल तो होगा इसमें, हिमालय का कुछ रोल तो होना चाहिए कि नहीं? लेकिन पढ़ के आ रहे हैं हम क्या पढ़ रहे हैं सोचो। तो जानना जरूरी यह है कि UPSC क्या चाहती है। मैं जो चाहता हूं अगर वैसा करोगे तो मेरे फेवरेट स्टूडेंट हो, और मैं जो चाहता हूं उस वैसा नहीं करोगे तो मेरे फेवरेट स्टूडेंट नहीं हो आप, है ना? तो UPSC के फेवरेट कैसे बनोगे? जैसा वो चाह रही है वैसा करो, जैसा वो क्वेश्चन पूछ रही है वैसा पढ़ो। अपना बहुत दिमाग लगाने का कि नहीं नहीं मैं तो फैक्ट ही पढ़ूंगा, मैं 10 किताबें ज्योग्राफी पढ़ूंगा, है ना, मैं किताब ज्योग्राफी कितनी 10 किताबें पढ़ूंगा मैं देखता हूं कहां से क्वेश्चन आता है UPSC का, है ना। 10 10 10 10 10, 7 सब्जेक्ट है, 70 किताब पढ़ लिए आप, अब बन गए महागुरु।
है ना। आप बन गए महागुरु, और वहां गुरु की भी जरूरत नहीं है। देखो गुरु बाहर है कि नहीं फील्ड से, गुरु जी बाहर है ना, गुरु जी की जरूरत नहीं वहां पे, और बन गए महागुरु। उनको कैसे चाहिए? कॉम्पिटेंट स्टूडेंट चाहिए उन्हें। समझ आ रहा है? कुछ एक क्वेश्चन और आपके सामने रखूं, आप कोई जानते हो क्वेश्चन रखो अपने हिसाब से, ईमानदारी से बताना कि प्रीवियस ईयर के UPSC के आए हुए मेंस के क्वेश्चन को किसने किसने अभी तक सभी क्वेश्चन देख लिया है 2013 से लेके 2020 तक के। 21 का भी आ जाएगा कुछ देर में, अभी 15 से लेके 20 तक के सारे ज्योग्राफी के <laughs> तो मैं आपको ड्यूटी दे रहा हूं ये, ठीक है, कि 2013 से लेके 2020 तक के जो क्वेश्चन अभी तक हुए हैं उनको याद कर लो, आईएएस बन जाओगे। आसान तरीका बता रहा हूं कि नहीं? क्वेश्चन याद करने से आईएएस बन जाओगे। इसका क्या लॉजिक है? इसका लॉजिक यह है कि अगर क्वेश्चन दिमाग में होगा तो आप उसका आंसर ढूंढोगे, क्वेश्चन दिमाग में होगा तो उसका आंसर आप ढूंढोगे, किसी न किसी से पूछोगे। शायद मैं पहला ऐसा व्यक्ति मिला होगा जो आपको क्वेश्चन याद करने के लिए कह रहा हूं, मैं किताब पढ़ने के लिए नहीं कह रहा आपको। अगर आप सिंसियर स्टूडेंट हो, आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन याद कर लिए तो किताब पढ़ना तो आपकी मजबूरी हो जाएगी, एक बात। दूसरी बात, आप वो किताब बिल्कुल नहीं पढ़ोगे जो यूजलेस है। UPSC की प्रिपरेशन स्टार्ट की, फर्स्ट ईयर लगभग 1520 किताबें खरीद ली, सेकेंड ईयर 10 किताबें और जोड़ ली, थर्ड ईयर 10-5 किताबें और। हर साल 12 मैगजीन योजना, 12 Kurukshetra, 12 world focus, year book government की, इकोनॉमिक सर्वे, 3 ये भी है, 3 3 6। अब पूरे कमरे में किताब दिखाई दे रही है। अच्छा, आपकी सिलेक्शन नहीं हुआ, जीसी लियोंग पढ़ लेते हैं, फिर नहीं हुआ महेश बर्नवाल पढ़ लेते हैं, फिर किसकी पढ़े, चलो माधव सिंह पढ़ते हैं, आपकी सविन सिंह के पढ़ते हैं। अरे क्या क्या पढ़ोगे भाई, ये दिमाग है, मिसयूज क्यों कर रहे हो इसका? Within 4-5 days I advise to all my dear students to learn each and every questions asked by UPSC at least of mains examinations from 2013 to 20. याद कर लो।
क्योंकि जब मैं बोलूंगा आप सुनोगे। मुझे तो आईएएस नहीं बनना, लेकिन मुझे याद है, तो आप भी याद कर सकते हो। आपका तो लर्निंग रेट मेरे से ज्यादा होगा ना, आपकी एज कम है, मेरी एज ज्यादा है। एज बढ़ने के साथ लर्निंग रेट क्या होता है? घटता है। आप लर्न कर सकते हो। <clears throat> जितने भी सब्जेक्ट हैं, सभी सब्जेक्ट्स के पिछले साल क्वेश्चन याद कर लो। एक क्वेश्चन आपके सामने रखा मैंने, ये मैं डिस्कस करूंगा जब हिमालय पढ़ाऊंगा तो उसमें बताऊंगा कि क्या कारण था कि ईस्ट में सक्सेस हुआ, वेस्ट में नहीं हुआ। उसको शॉर्ट बोल देता हूं मैं, शॉर्ट में। हिमालय का ऑल्टीट्यूड जनरली, हिमालय का ऑल्टीट्यूड जनरली वेस्ट से ईस्ट की तरफ रिड्यूस होता है, हाइट घटती है। हाइट घटने से टेम्परेचर कम होता है और हाइट बढ़ने से टेम्परेचर गलत। हाइट घटने से टेम्परेचर बढ़ता है, है ना? हाइट घटने से टेम्परेचर बढ़ता है और हाइट बढ़ने से टेम्परेचर कम होता है। ये यहां पर अमृतसर है। अब तो मैं कैमरे में नहीं दिख रहा होऊंगा, नहीं दिख रहा ना मैं, उधर से दिख जाऊंगा, कोई नहीं, क्या करूं। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश भी यही है। ये पंजाब का एरिया है, यहां पर है अमृतसर और यहां पर थोड़ा सा हिमाचल करके है, यहां पर है शिमला, यहां क्या है? शिमला है, और ये है अमृतसर। इक्वेटर कहीं नीचे है, 0 degree equator, 90 degree pole. Temperature 0 degree से 90 डिग्री की तरफ घटता है। सही बात है, गलत है, है ना? और अमृतसर इसका मतलब इक्वेटर से ज्यादा दूर है। एटलस नहीं है, एटलस है, है? एक कंपनी को मैं ऐड कर देता हूं यहां, ठीक है, नाम उसका ऑक्सफोर्ड स्टूडेंट एटलस, ऐड कर दिया, ठीक है। आप इसका एटलस ले लें लेटेस्ट, हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स भी इंग्लिश में एटलस लेना, हिंदी में थोड़ा मिसप्रिंटिंग है और हिंदी वाले में कंटेंट कम है, है ना, इसलिए हिंदी में मत लेना। दिल्ली पढ़ना चाहे हिंदी में हो या इंग्लिश में पढ़ सकते हो, है ना। अगर एंडीज माउंटेन की बात करते हैं तो उसको एंडीज पर्वत कहेंगे, है ना, नाम तो नहीं बदलेगा, इसलिए आप सभी इंग्लिश में लेंगे। एटलस होता तो अगर देख सकते थे वहां, वैसे महसूस करना। इक्वेटर से ज्यादा दूर पे अमृतसर है और शिमला नजदीक है, लेकिन शिमला पूरे साल अमृतसर से ठंडा रहता है। Shimla is nearer to equator than Amritsar, but Shimla remains cooler than Amritsar throughout the year. Why? Question ये भी हो सकता है। तो क्वेश्चन कुछ भी हो सकता है ना यार, क्वेश्चन तो कुछ भी हो सकता है। ये बीए का बीएससी का एग्जाम नहीं है कि मॉडल पेपर से 20 क्वेश्चन याद कर लिया और उसमें से आ जाएगा। सिलेबस UPSC का बहुत छोटा है, बड़ा कौन करता है उसको? हम लोग, हम, आप, दुनिया सिलेबस बड़ा कर देती है। सिलेबस कैसे बड़ा होता है? 4-5 किताबें इंडियन ज्योग्राफी पढ़ो, 4-5 किताबें फिजिकल ज्योग्राफी वर्ल्ड की पढ़ो, हो गया सिलेबस बड़ा। <clears throat> तो हमने क्या कहा कि टेम्परेचर शिमला का कम रहता है पूरे साल और अमृतसर का ज्यादा रहता है पूरे साल। उसका कारण क्या है? ऑल्टीट्यूड है। Elevation of the Amritsar is around 2200 metre while Amritsar around 250 metre. तो हाइट इंक्रीज करने के साथ टेम्परेचर घटेगा। There is inverse relation in between temperature of the troposphere and altitude. ऊंचाई एवं क्षोभ मंडल के तापमान में व्युत्क्रम संबंध होता है सामान्यतः, सामान्यतः, हमेशा नहीं होगा। जो अभी सिचुएशन है ना उसमें ऐसा नहीं होता। अभी क्या है, ये जो सिचुएशन है कि हाइट इंक्रीज करने के साथ टेम्परेचर घट रहा है या इनवर्स रिलेशन है, इसको कहते हैं NLR। क्या मतलब है? Normal lapse rate. मैं एक बात का दावा और करता हूं कि क्लास में मेरे पढ़ाने के साथ साथ आपको सब कुछ याद हो जाएगा, भूलोगे नहीं।
But you will have to give sufficient time. Point one. Second, you will have to revise each and every day the earlier lecture. जो पहले का लेक्चर है वो पूरा का पूरा रिवाइज करके आना है। ज्योग्राफी स्टार्ट यहां से हो रहा है और एंड उसका यहां होता है। इसका कनेक्शन यहां से है। जो फर्स्ट पॉइंट है इसका कनेक्शन यहां से है। तो बीच का अगर कुछ भी सीढ़ी रह गई ना, अगर छुट गई तो लास्ट वाला समझ में नहीं आएगा, ठीक है। इसलिए हर दिन का लेक्चर जाके रिवाइज करना है ना। बाकी फिर मैं देखता हूं कि क्या दिक्कत आती है, क्या रह जाता है। दूसरी कंडीशन और होती है कि हाइट इंक्रीज करने के साथ में टेम्परेचर बढ़ता भी है, उसको कहते हैं टेम्परेचर इन्वर्जन। क्या कहते हैं हिंदी में? तापमान व्युत्क्रम। इस केस में हाइट इंक्रीज करने के साथ में टेम्परेचर क्या करेगा? बढ़ेगा। ये तब होता है जब कोल्ड सरफेस कंडीशंस है, और ये तब होगा जब हॉट और वार्म सरफेस है। नींद आने लगी? हॉट और वार्म सरफेस है, उस टाइम पर नॉर्मल लैप्स रेट होगा, और बाकी में कोल्ड सरफेस के केस में टेम्परेचर इन्वर्जन। ठीक है जी, टेम्परेचर इन्वर्जन। <clears throat> तो मैंने आपसे कहा कि हाइट इंक्रीज करने के साथ जनरली टेम्परेचर क्या होगा? रिड्यूस होगा, इसलिए अमृतसर गर्म है और शिमला ठंडा है। और जब हमने कहा आपसे कि हिमालय का हाइट भी वेस्ट से ईस्ट की तरफ घट रहा है या ईस्ट से वेस्ट की तरफ बढ़ रहा है, तो टेम्परेचर वेस्ट में क्या होगा? कम होगा, है ना। वेस्ट में टेम्परेचर क्या होगा? कम होगा। तो क्या टेम्परेचर कम होने पे टी क्रॉप्स प्रोड्यूस नहीं होती है? बताओ, होती है। तो फिर तो ब्रिटिश प्लांटर्स को कुछ सोचना चाहिए था, है ना। देखिए, क्रॉप के लिए जनरली 27 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, जिसको हम कूल क्लाइमेट कहते हैं वाली सिचुएशन। कूल का मतलब ये नहीं है कि स्नोफॉल होगा वहां पे, है ना। कूल का मतलब होता है कि ठंडा ठंडा, कूल कूल, है ना। ऐसा नहीं है कि इतना ठंडा होगा कि हम जी नहीं सकते, एकदम प्रॉपर सस्टेनेबल होगा। दूसरा, यहां पर क्लेई सॉइल होगा। तीसरा पॉइंट, स्लोपी जोन, मतलब थोड़ा सा माउंटेनियस इफेक्ट होना चाहिए, माउंटेनियस इफेक्ट होना चाहिए, नहीं तो फिर हम यूपी बिहार में, है ना, और राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, इन सभी जगह पर अगर टी की खेती करने लगे ना, टी क्रॉप का, तो जितना भी प्रोडक्शन होता है इसका 1000 गुना प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, क्योंकि इंडिया का और वर्ल्ड का ऑलमोस्ट जो मेन फर्टाइल लैंड है वो यही है, मेन फर्टाइल लैंड जो है यही है, ठीक है। ये तीन कंडीशन चाहिए, ये किस लिए? अच्छा, एक पॉइंट और है, रेनफॉल मोर देन 200 सेंटीमीटर। अब क्या ये चारों कंडीशंस वेस्ट में है? तो आंसर मिलता है नहीं है। यही कारण है कि ईस्ट में असम से दार्जिलिंग तक टी क्रॉप का प्रोडक्शन होता है, ठीक है, और हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड या <clears throat> Nepal का जो एरिया है इसमें नहीं हो पाता है। But with respect to implementation of new technologies associated to the greenhouses, right now too there is being produced the tea crops in higher altitude of the Himalayas like Shimla, Dharamsala, है ना, इन सभी एरियाज में भी टी क्रॉप्स का प्रोडक्शन किया जा रहा है। ये सजेशन है लास्ट में, है ना। With respect to use of advanced technologies like greenhouses which retains the heat energy within the farmlands, we are right now producing the tea crops even at the higher elevations of the Himalayas. अत्याधुनिक उच्च तकनीकी जैसे कि ग्रीन हाउस, है ना, हरित गृह क्षेत्र में हम अत्यधिक आधुनिक तकनीक का उपयोग करके हम चाय का उत्पादन हिमालय के उच्च, है ना, अधिक ऊंचाइयों पर भी कर रहे हैं या कर सकते हैं।
तो हिमालय के उच्च भाग में, है ना, हिमालय के उच्च पर्वतीय क्षेत्रों में भी, है ना, हरित गृह तकनीक का उपयोग करके चाय का उत्पादन किया जा रहा है। यही कह रहा हूं मैं, सजेशन हो जाएगा। इसका मतलब जो ब्रिटिश प्लांटर्स ब्रिटिश गवर्नमेंट के टाइम पर थे, उससे टेक्नोलॉजी आज के डेट में एडवांस है, आगे है, हाई है। समझ आया? तो एक क्वेश्चन मैंने आपके सामने लिया, उस क्वेश्चन को आपको हमने अप्लाई करके बताया कि ज्योग्राफी से इसका क्या रिलेशन है, और साथ में मैंने उसके आंसर का फॉर्मेटिंग दिया। This is not the total answer, this is just formatting. इस ग्राउंड पर आपको चीजें लिखनी है, है ना। एक क्वेश्चन UPSC ने पूछा हुआ है 2000 शायद 13 या 14 का ही है। Cotton textile industries in India are highly decentralised, why? Question समझ में आया? गर्मी मुझे ही लग रही है कि आप लोगों को भी? Cotton textile industry in India are highly decentralised. Hindi में कहूं अगर तो सूती कपड़ा उद्योग भारत में अति विकेंद्रीकृत अवस्था में है, इसका क्या कारण है? प्रश्न का उत्तर देने वाले विद्यार्थी को भारी इनाम से नवाजा जाएगा। क्वेश्चन मेरा है, किसने आंसर दिया? ब्लैक सॉइल, प्लीज। नहीं, इधर साइड ज्यादा नहीं है। ब्लैक सॉइल बेसिकली ये एरिया काठियावाड़ का यहां है, दूसरा मध्य प्रदेश का वेस्टर्न पार्ट, महाराष्ट्र का वेस्टर्न है ना पोर्शन, और उसके बाद कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश का ये एरिया, इतने में ही है। जो डेक्कन ट्रैप है ना वही है ब्लैक सॉइल बस। हाँ, एजोनल सॉइल्स नेग्लिजिबल है, है ना। मध्य प्रदेश विंध्यन रेंज तो आ गया ना भाई, मध्य प्रदेश को हमने जब इंक्लूड कर लिया तो विंध्यन रेंज तो आ गया ना उसमें। यूपी में भी है कहीं ब्लैक सॉइल? यूपी में है ब्लैक सॉइल के लिए फिर वो लावा होना चाहिए ना, तो वो हुआ नहीं यूपी में, इसलिए नहीं है। और कहीं अगर है तो वहां पर ह्यूमस कंटेंट ज्यादा। ह्यूमस क्या होता है? ह्यूमस ह्यूमस ही होता है हिंदी में भी। ह्यूमस का मतलब है कि डिकम्पोज्ड डेड मटेरियल, जो मृत जीव है उसका अपघटित जो अवशेष होता है उसको हम क्या कहते हैं? ह्यूमस कहते हैं। तो ह्यूमस का कंटेंट ज्यादा होगा तो वहां पर ब्लैक सॉइल हो सकती है। लेकिन ब्लैक सॉइल जिसकी हम बात कर रहे हैं वो वोल्केनिक इरप्शन के थ्रू हुआ था, ज्वालामुखी उद्गार के थ्रू हुआ था।
बात समझ में आई? क्वेश्चन कहना, क्वेश्चन मतलब समझ में आया क्या मतलब है? क्वेश्चन का क्या मतलब है? हिंदी में बोलो। सूती कपड़ा उद्योग बोला था, सूती कपड़ा उद्योग भारत में अति विकेंद्रीकृत अवस्था में पाई जाती है, क्या कारण है? Cotton textile industry in India are highly decentralised, why? Question का मतलब बताओ मुझे, I am not asking answer. सबसे ज्यादा अलग अलग क्षेत्रों में कहीं पर भी हो सकता है, अलग अलग क्षेत्रों में कहीं पर भी हो सकता है। कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री इंडिया में हर जगह पाई जाती है, सभी स्टेट्स में। क्वेश्चन ये है, अति विकेंद्रीकृत का मतलब है कि हर जगह उसका कोई सेंटर नहीं बना कि सिर्फ वही मिलेगा। क्वेश्चन ये है, सिर्फ वही मिलेगा ऐसा कोई सेंटर नहीं बना है। इस क्वेश्चन का आंसर मैं अभी दे दूंगा, लेकिन ज्यादा अच्छे से आपको इंडस्ट्री वाले चैप्टर में मिलेगा, वहां पर मैं पढ़ाऊंगा आपको एक चैप्टर, नाम उसका इंडस्ट्रियल लोकेशन थ्योरी, औद्योगिक अवस्थितिकरण सिद्धांत, उसको समझाऊंगा तो उसके बाद में ये क्वेश्चन आपका क्लियर हो जाएगा कैसा है। फिर भी आंसर मैं देता हूं क्या है। दो तरह का मटेरियल होता है, रॉ मटेरियल दो तरह का होता है। एक है जिसको प्रोसेस करने के बाद वेट घट जाता है, उसका जो भार है कम हो जाता है, और दूसरा है जिसका वेट घटता नहीं है, या तो वो क्या रहेगा, सेम रहेगा, या तो वेट उसका बढ़ जाएगा, है ना। तो एक होता है वेट लूजिंग रॉ मटेरियल, दूसरा होता है non weight losing raw material. Weight losing raw material, number 2 non weight losing raw material. इसका मतलब है कि भार क्षय करने वाला मटेरियल है ना, क्या बोलते हैं उसको, पदार्थ। और ये है जो भार नहीं है ना क्षय करने वाला। आप क्या सलाह दे रहे थे? हाँ, गैर कह सकते हैं, है ना, गैर भार क्षय करने वाला पदार्थ है ना। तो भार नहीं क्षय करने वाले पदार्थ दो प्रकार के होते हैं रॉ मटेरियल।
<clears throat> जो वेट लूजिंग टाइप है उसमें आयरन स्टील प्लांट्स आता है, शुगर केन मिल्स आती हैं, और भी कोई जो मेटल बेस्ड इंडस्ट्री होगी वो सभी आपको वेट लूजिंग में आएगा। ठीक है, तो इस तरह की जो इंडस्ट्री होती है उनको हम at resource place है ना, we establish such industries at resource place, जहां पर संसाधन पाया जा रहा है, संसाधन प्राप्ति स्थल पर ही ऐसे उद्योग लगाने चाहिए। दूसरा, समझ में आ रही मेरी बात ना भाई? जब आयरन का प्रोडक्शन करते हैं तो उसमें 10 टन कोयला और 3 टन आयरन ओर, है ना, इसको यूज करोगे तो 1 टन लोहा निकलता है उसमें से, बाकी 12 टन तो वेस्ट हो गया। तो अगर डिमांड उसकी लखनऊ में है तो क्या झारखंड के धनबाद से कोयला और आयरन ओर को ढो के लखनऊ लाएं, उसके बाद में उसको प्रोसेस करें? 12 टन ट्रांसपोर्ट करके जो एक्स्ट्रा ला रहे हैं उसका खर्चा कौन देगा भाई? इनपुट आपकी जो इफेक्टिव कॉस्ट बढ़ जाएगी ना, क्या बोल रहा हूं, इफेक्टिव कॉस्ट, जो उसका प्रभावी लागत मूल्य है वो क्या होगा, अधिक हो जाएगा। तो सामान बिके कैसे? सामान बिक ही नहीं सकता। कोई है इस पेन को 2 रुपए बनाता है और कोई 50 से बनाता है। अगर ये 70 बेचेगा तो उसको 20 का प्रॉफिट है, और वो 30 का बेचेगा तो 27 का प्रॉफिट है उसको। समझ आया? तो ऐसे में आप इसको प्रोसेस कहां करोगे? रिसोर्स प्लेस पर, जहां पर वो संसाधन पाया जा रहा है वहीं पर आप उसको इंडस्ट्री को लगाओ। लेकिन दूसरा है नॉन वेट लूजिंग में जितनी भी फाइबर, क्या बोल रहा हूं मैं, fibre based industries at resource place, right. और जो fibre based industries, fibre based का मतलब क्या हुआ, आगे चलो, ये सब नोट कर लिया है। Fibre based इंडस्ट्रीज में ही कॉटन टेक्सटाइल आता है, फाइबर बेस्ड इंडस्ट्रीज में ही कॉटन टेक्सटाइल आता है। और क्या आता है? Very good. तो आप देखना जूट भी आपको हर जगह मिलेगा। एटलस ने दिखा देता, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, आप लोगों से सीखा है, है? हिंदी और संस्कृत है ना। तो जूट इंडस्ट्री, कॉटन टेक्सटाइल, उसके बाद वूलन टेक्सटाइल। <laughs> लेकिन ये हर जगह इसकी जरूरत नहीं पड़ती है। किसकी? इस वाले की। क्यों जरूरत नहीं पड़ेगी? जो चेन्नई में रहने वाला आदमी है, है ना, अगर आप उसको जैकेट पहना दो, अभी यही गर्मी लग रही है, बड़े बड़े मोटे मोटे स्वेटर है ना, वो कश्मीरी कोट पहना दो उनको, है कि नहीं, तो हंसने की बात पे भी गुस्सा आएगा उन्हें, है कि नहीं? गर्मी ज्यादा ले गुस्सा आएगा। कश्मीर से कन्याकुमारी की तरफ जो कोट होता है ना, कोट पहनते हैं, उसका साइज छोटा होता जाता है, और कन्याकुमारी जाके कोट का साइज क्या होता है? जीरो। कश्मीर गए आप लोग? गारंटीड गए, कुछ तो गए ही होंगे, अब तो सबका है ना, तो <laughs> अब सबका है। तो यहां पर <clears throat> Kashmir में जाएंगे, देखेंगे वहां पर जो गरीब से गरीब आदमी नीचे तक के पहनता है, सोचेंगे यह तो बड़ा पैसे वाला है। है जी, हाँ, जो भी कहते हैं मैं जानता नहीं हूं, इसीलिए फिरन कहते हैं, हाँ फिरन, thank you, है ना, एक नया टर्म सीखा। तो <clears throat> उसको क्योंकि भाई ठंड बहुत ज्यादा है और जो वूलन सिस्टम है हीट को क्या करता है, ये प्रिजर्व करता है, एज ए इंसुलेटर वर्क करता है, इसलिए वो लोग ऐसा करते हैं। नहीं करें तो सर्वाइव ही नहीं करेंगे। Cotton textile, woollen textile, jute, silk, कुछ और याद आए तो लिख लेना, एटसेट्रा, ये सभी इसी टाइप का है, है ना। तो आपकी शुरुआत आंसर लिखने की यहीं से होनी चाहिए। तो जो हमारे बच्चे ने भी एक आंसर दिया पीछे से कि ब्लैक सॉइल, 90% स्टूडेंट ये आंसर में ऐड करता है, है ना। लेकिन वो डिसेंट्रलाइज होने की बात नहीं कह रहा, वो सेंट्रलाइज होने की बात कर रहा है। Because black soil in India is highly centralized, so it can not promote decentralization of cotton textile industries. अगर काली मृदा भारत में अति संकेंद्रित अवस्था में है तो यह सूती कपड़ा उद्योग को विकेंद्रीकृत अवस्था में जाने के लिए प्रमोट नहीं करेगा। लेकिन आंसर की शुरुआत यहीं से करनी है। कैसे शुरू करना है कि in India production of cotton is highly centralized because cotton requires black soil, cotton requires black soil and semi-arid sub-humid type of climatic conditions. But cotton textile industries are found in all over India. ये हो गया इंट्रोडक्शन। क्या हो गया ये इंट्रोडक्शन? ये जो मैंने बोला, अगर इसको नहीं लिख पाए तो कोई दुख की बात नहीं है, जब मैं पढ़ाऊंगा तो सब लिखवाऊंगा, है ना। उस टाइम पर मैं सिर्फ आपको आज जगा देना चाहता हूं, है ना। जगाने का मतलब थोड़ी आप सो रहे हो। दो तरह का जागना होता है, एक नींद से जागना और एक कर्म के लिए जाग जाना। इंट्रोडक्शन के बाद में आप आगे बात करेंगे। There are various factors responsible for establishment of cotton textile industry, such as point one, it is non-wet losing kind of raw material, है ना। मैंने क्या कहा, हिंदी में क्या कहेंगे कि कॉटन टेक्सटाइल सूती कपड़ा उद्योग के अवस्थिति के लिए अनेकों अनेक कारण उत्तरदायी होते हैं। पहला कारण, यह भार ना क्षय करने वाला पदार्थ है, अतः इस प्रकार के उद्योग को भारत के विभिन्न शहरों में स्थापित किया जाना चाहिए। तो शहर एक जगह तो नहीं है, शहर हर जगह है। इम्फाल, ईटानगर, गंगटोक, आइजॉल है। बाहर बाहर की बात कर रहा हूं, दूर की, क्योंकि वहां पर हमारा ध्यान नहीं जाता। वहां पर भी कॉटन टेक्सटाइल मिलेगी। एग्जाम्पल दे दो, एग्जाम्पल देने के बाद में इंडिया का मैप बनाओ और उसमें 4, 5, 8 सिटी, 2 ईस्ट का, 2 नॉर्थ का, 2 वेस्ट का, 2 साउथ का, 2 सेंटर का, मध्य प्रदेश वगैरह में ये आपने 8-10 सिटी दिखा दिया कि यहां पर कॉटन टेक्सटाइल, जैसे अहमदाबाद दिखा दिया एक कठुआ कहां है, जम्मू कश्मीर यूटी के पास में है, लुधियाना दिखा दिया एक, इधर एक इम्फाल है ना, कोलकाता, ठीक है, फिर रांची, भोपाल, इस तरह करके आप नीचे की तरफ हैदराबाद, पुणे है ना, कोची, तिरुवनंतपुरम, मदुरई, नेल्लोर है ना। तो ये 5-6 सिटी कैसे दिखा पाओगे? इंडिया का मैप डेली देखना पड़ेगा ध्यान से, है ना, वो मैग्नीफाइंग ग्लास लेके कि कहां कौन सा सिटी है, और वो एटलस में पहले क्या करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कहां कहां वो उद्योग है। पता चला ऐसे ही हवा में हो गया मामला। <clears throat> इससे एक नंबर बढ़ जाएगा आपका, 10 में से ऐसा कर देने से एक नंबर बढ़ जाएगा। साथ में एक काम और करना कि दूसरा मैप बनाना, मैप हमेशा छोटा बनेगा, ध्यान रखना, मैप हमेशा आपके पेज के हिसाब से बता रहा हूं, इससे बाहर नहीं होना चाहिए, आपके पेज के हिसाब से। पूरे पेज में भर के मैप नहीं बनाना, मैप ज्यादा से ज्यादा 6 बाई 4 सेंटीमीटर का, 6 सेंटीमीटर, इंडिया का थोड़ा सा लेंथ ज्यादा है ना नॉर्थ साउथ वाला, और ये 4 सेंटीमीटर, इतने में आपको मैप बनाना है। वो सिटीज दिखा देनी है। सिटी कैसे दिखाओगे? पॉइंट रखा, हो गया ना जी। पेज लिमिटेड मिलता है तो लिमिटेड में आपको मैप भी बनाना है। दूसरा मैप बना के आपने इंडिया का, आपने दूसरा मैप बनाया और उसके बाद में राइट यहां पर दिखा दिया ब्लैक सॉइल बेल्ट। क्यों? क्योंकि मैंने ये बताया ना पहले कि ब्लैक सॉइल या जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो हाईली सेंट्रलाइज्ड है, लेकिन पूरे दुनिया, पूरे इंडिया में पाया जा रहा है, उसका कारण है ना। तो दो मैप बनाएंगे, देखो ब्लैक सॉइल और semi arid arid climatic condition. तो इंडिया में north western part Punjab, Haryana, western UP, इन जगहों पर भी कॉटन का प्रोडक्शन होता है, लेकिन वहां पर ब्लैक सॉइल नहीं है। तो इसका मतलब किसी भी क्रॉप को इन्फ्लुएंस करने के लिए केवल सॉइल फैक्टर नहीं होता, सॉइल भी होता है लेकिन केवल सॉइल नहीं होता। ऊपर ही बताया था ना, 4-5 पॉइंट बताए थे, रिलीफ, स्लोप, उसके बाद सॉइल, क्लाइमेट, क्लाइमेट में फिर रेनफॉल, टेम्परेचर, ये सारे फैक्टर्स होते हैं। <clears throat> ये सिस्टम आपको मिला, यहां पर दो मैप आपने बना दिया और आपका करीब 10 में से 1.5 मार्क्स बढ़ गया। और लोग आंसर लिख के आते हैं, कई आंसर्स पे 10 में से 1.5 नंबर नहीं मिलता उनको, और आपका 1.5 नंबर बढ़ गया। ऐसा क्यों हो गया भाई? क्यों बढ़ गया 1.5 नंबर? आपने उस चीज को रियलाइज करके आंसर को इजी एंड रिप्रेजेंटेबल बना दिया, मार्क्स बढ़ गया। और अगर एक क्वेश्चन में आपके एक नंबर बढ़ते हैं, UPSC GS paper 1, GS paper 1, paper 2, paper 3, paper 4, कितने क्वेश्चन होता है? चौथे में कम है, बाकी सब जगह 20 है, अराउंड 20, 80 नंबर बढ़ गए कि नहीं आपके यहां पे? हर क्वेश्चन में map, graph, diagram, flow chart बनाया जा सकता है। सभी क्वेश्चंस में map, diagram, graph, flow chart बनाया जा सकता है, वो चाहे हिस्ट्री का हो, Polity का हो, इकोनॉमी का हो, आईआर का हो, सबका बनाया जा सकता है। उसके बाद में आपने देखो एक ऑप्शनल भी है ना, ऑप्शनल भी पेपर 1, पेपर 2, 40 नंबर यहां बढ़ गया, 120 नंबर। और जो आपका जीएस में सबसे अच्छा पेपर होगा 120 नंबर उसी में आते हैं। जीएस के 4 पेपर में जो सबसे बढ़िया होगा उसमें 120, 130 यही होता है। और 120 नंबर एक एक करके आपको बढ़ गया। मैप बनाया, फिर आपने कौन कौन से कारण है, कारण एक बताया कि नॉन वेट लूजिंग है, दूसरा इंडिया की जनसंख्या बहुत ज्यादा है, पहला factor non weight losing raw material. दूसरा कारण है it requires intense labour. मतलब क्या है, ये लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री है। कैसी इंडस्ट्री है? Labour intensive industry.
मजदूर की जरूरत ज्यादा होती है इसमें, है ना। It requires intense labour because of that is, है ना, it is labour intensive industry, labour intensive industry है। <clears throat> अब ऐसे में इससे क्या हेल्प मिलेगी? इंडिया हैज, थर्ड पॉइंट में, India has huge size of population and high population density and prevalence of what? Large level of unemployment, comma, due to which क्या होगा? Due to which the cotton textile industries can be established anywhere. लिखो, due to which cotton textile industries can be established anywhere. यहां पर एक वर्ड शायद रह गया है, India has huge size of population and high population density and prevalence का मतलब क्या होता है? पाया जाता है। प्रिवेल करना मतलब उस चीज का वहां पर पाया जाना, prevalence. Large size of population creates huge demand of clothes everywhere. हर जगह कपड़े की डिमांड ज्यादा रहेगी। तो इंडस्ट्री लगाने के बाद में अगर वो चीज ना बिके तो इंडस्ट्री घाटे में जाएगी। लेकिन भारत एक ऐसा देश है, यहाँ पर कोई सा भी उद्योग लगा दो, कुछ भी सामान बेचने के लिए ले आओ, सब बिक जाएगा। सिर्फ यूपी में ही नहीं, है ना, सिर्फ महाराष्ट्र में ही नहीं, पूरे इंडिया में कहीं भी कुछ भी सामान आप ले जाओ, सब बिक जाएगा। जो इंडिया का सबसे कम डेंसिटी वाला स्टेट है उसका नाम है अरुणाचल प्रदेश। और 17% पर स्क्वायर किलोमीटर उसकी डेंसिटी है। ऐसे फैक्ट तो आने चाहिए वैसे, पता चला आप सोचो कह दो कि सर ने तो कब फैक्ट पढ़ना ही नहीं है। हाँ, ऐसे तो एक्सक्लूसिव फैक्ट्स हैं, पता होना चाहिए ना। तो हमने कहा आपसे कि 17 17 1 7 17 है ना person per square kilometre according to 2011 census. अब अगर 17 लोग हैं तो बहुत सारे ऐसे देश हैं जिसका पॉपुलेशन डेंसिटी इससे कम भी है, और वो स्टेट बहुत बड़ा है, एरिया वाइज काफी बड़ा स्टेट है। कब में चले गए आप पता ही नहीं चला मुझे है? तो हमने कहा कि एरिया बहुत बड़ा है तो पॉपुलेशन का साइज कम नहीं हो सकता है ना, तो ये डिमांड क्या करेगा, बढ़ाएगा। Fifth point, India has great cultural diversity. लिखा इंडिया हैज, अच्छा मैं ही लिखूं, India has great cultural diversity, hence clothes and costumes differs. Hence clothes and costumes and culture पढ़ा ना, clothes and differs with varying area. Varying माने बदलाव है ना, क्षेत्र में परिवर्तन के साथ, क्षेत्र बदलाव के साथ, एरिया। Hence Production must be done according to cultural requirement. अरे भाई, अगर लखनऊ में आप पगड़ी बेच रहे हैं, हजारों दुकानें खोलनी नहीं चलेगी ना, जहां जरूरत हो वहां अब वहीं प्रोडक्शन भी करो। फिर उनके अपनी चीजों को जानते हैं। साउथ में, इंडिया के साउथ में वो धोती का कल्चर है। पी चिदम्बरम पार्लियामेंट में धोती पहन के आते थे। धोती तो कई लोग पहनते थे, लेकिन उनका पहनने का तरीका अलग ही था। हालांकि नेशनल जो क्लॉथ इंडिकेशन है उसमें धोती ही चलता है। नेता लोग पहनते हैं हमारे, जो बुजुर्ग टाइप के पहनते हैं, जो यंग है वो जीन्स में भी घूम रहे हैं। खैर बात यह है, तो कल्चरल रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से प्रोडक्शन होना चाहिए। एंड it is possible, आगे लिखो, and it is possible, and it is possible only when industries are located in decentralized manner. इसके बाद आप कंक्लूजन लिखेंगे, राइट? कंक्लूजन। क्वेश्चन था ये 100 वर्ड्स का, आपको 80 वर्ड्स से ज्यादा लिखना नहीं है। मैंने इसलिए ज्यादा लिखवा दिया क्योंकि मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, नहीं तो शॉर्ट में लिखवाता, पॉइंट्स में। हाँ, क्या बोला मैंने? 80 वर्ड से ज्यादा मत जाओ, क्योंकि अगर 20 क्वेश्चन पूछा हुआ है और 200 वर्ड्स के हिसाब से अगर लिखना है, 200 वर्ड्स मल्टीप्लाइड बाय 20, 4000 वर्ड्स हो गया, और ये बहुत ज्यादा होता है। अगर 4000 वर्ड्स में अगर आप आंसर लिख के आओगे तो आपका जो क्वालिटी ऑफ आंसर बहुत खराब हो जाएगा। कभी कोशिश करके देखना 3 घंटे में 4000 वर्ड लिखने की, सिर्फ लिखना सीताराम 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 करके, है ना, तो देखना 4000 शब्द कितनी देर में लिख पाते हो। <clears throat> इसलिए हमें कहां पहुंचना है? हमें पहुंचना है करीब 3 से 3500 पे बस। क्रिएटिव आंसर नहीं लिख पाओगे अगर ज्यादा वर्ड्स बढ़ाओगे तो क्रिएटिविटी कम हो जाएगी। बात समझ में? अब कंक्लूजन क्या करेंगे?
On the basis of above factors, on the basis of above factors, India experiences decentralized form of cotton textile industries. यहां तक बात समझ में आ गई? यही कारण है कि भारत जो उपरोक्त घटकों के आधार पर हम यह कह सकते हैं कि भारत में क्या नाम है, सूती कपड़ा उद्योग अति विकेंद्रीकृत अवस्था में दर्ज किए जाते हैं। अब यहां से हमारा क्या होता है कि ये क्वेश्चन का सेगमेंट कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन और बहुत सारे आए हैं, क्वेश्चन और बहुत सारे आए हैं। क्वेश्चन है, थोड़ा क्रूड ज्योग्राफी से बात करता हूं जो बहुत ही प्योर है, कि <clears throat> major hot deserts of the world are located between 20 to 30 degree latitudes in northern hemisphere along the western side of continents. Why? Question पूछा गया कि विश्व के गर्म मरुस्थल मुख्यतः 20 से 30 अक्षांश के उत्तरी गोलार्ध में महाद्वीपों के पश्चिमी भाग में अवस्थित है, इसका क्या कारण है? गर्म मरुस्थल विश्व के उत्तरी गोलार्ध में 20 से 30 अक्षांश के मध्य महाद्वीपों के पश्चिम में पाए जाते हैं, इसका क्या कारण है? एक क्वेश्चन ये है। जैसे गर्म मरुस्थल की बात करें तो अफ्रीका में एक है पश्चिम में, नाम उसका Iguidi desert, Chek desert, Libyan desert, ये पश्चिम में है। नॉर्थ अमेरिका के पश्चिम में है Mojave desert, Arizona desert, Chihuahua desert. Mexico में है सोनोरेन डेजर्ट, पश्चिम में ही है। आटाकामा साउथ अमेरिका के वेस्ट में है। अफ्रीका के साउथ पार्ट में, वेस्टर्न पार्ट, नामीबिया में नामीब डेजर्ट है। ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट विक्टोरिया डेजर्ट है। गिब्सन, सिम्पसन, तनामी, ये वेस्टर्न पार्ट में है। <clears throat> क्यों है? कोई कंटिनेंट बचा? यूरोप डेजर्ट नहीं है वहां पे, वहां डेजर्ट नहीं है। एशिया, एशिया के वेस्ट में इंडिया में ओशियन है, क्योंकि एशिया किससे कनेक्टेड है? यूरोप से। उसके बाद भी एशिया के वेस्ट में डेजर्ट, वेस्ट एशिया में तो है, पूरा वेस्ट एशिया डेजर्ट ही है। क्या कारण है? क्वेश्चन क्या पूछा गया है? 20 to 30 degree north latitudes and Western side of continents, western side of continents, continents के वेस्ट साइड में हॉट डेजर्ट्स क्यों पाए जाते हैं? 20 से 30 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड्स में कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न साइड में हॉट डेजर्ट क्यों है? ये तीन बातें हैं बस। यहां पे क्वेश्चन देखते ही अपने मतलब का वहां से पॉइंट निकाल लेना है। क्या पॉइंट निकालना है कि 20 से 30 के बीच में कॉन्टिनेंट के वेस्ट में हॉट डेजर्ट्स, यही तो तीन बात है ना। क्यों है, क्यों है भाई, ये क्वेश्चन पूछा गया है। ईस्ट में ज्यादा जाती है, वेस्ट में कम होती है। इसमें आपको पहले आंसर क्या देना चाहिए? जो कह रहे हैं आप that's quite good, I do agree with that. इसके केस, अच्छा हिंदी वाले बच्चों को थोड़ा सा ये पीछे चले गए ना, बताते हैं इसका मतलब समझ गए। हिंदी में कौन है? हिंदी में कौन है? आपकी संख्या बढ़ गई है, आप ही बताओ क्या मतलब है इसका। नहीं मतलब ये इसका हिंदी जानते हो? आंसर नहीं पूछ रहा मैं इसका, हिंदी जानते हो? 20 से 30 उत्तरी अक्षांश में महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे पर गर्म मरुस्थल क्यों पाए जाते हैं? लिखो क्या इसको हिंदी में लिखो? ये मत समझना कि मेरी लिमिटेशन, मैं हिंदी में लिख सकता हूं, है ना। हाँ, तो ये सिचुएशन है, क्वेश्चन को मैंने स्प्लिट किया। अब ये जानना जरूरी है कि ऐसा क्यों हो रहा है। <clears throat> आपका जो सजेशन है वैल्यूएबल है, कोई और कुछ बताना चाहेगा? नहीं, 20 से 30 में ना साउथ में भी डेजर्ट है, लेकिन जैसे नॉर्थ की बात की है, आटकामा साउथ में है, नामीब डेजर्ट, बोत्सवाना डेजर्ट भी साउथ में है, ऑस्ट्रेलिया पूरा डेजर्ट कॉन्टिनेंट है, है ना, 6-7 बड़े बड़े डेजर्ट वहां पर भी हैं। अभी मैंने 3-4 का नाम लिया है, Great Victoria, Simpson, Tanami, Stuart Stony, Gibson, है ना, और क्या कहते हैं उसका सिम्पसन, यही 4-5 डेजर्ट वहां पे। तो पूरा डेजर्ट कॉन्टिनेंट ही ऑस्ट्रेलिया, तो समझ में ऑस्ट्रेलिया क्या पूरा डेजर्ट कॉन्टिनेंट, लगभग 90% उसका जो लैंडमास है डेजर्ट के अंडर में। तो 20 से 30 तो साउथ में भी है, लेकिन उसने नॉर्थ आपसे बोल दिया, साउथ भी बोल सकता था, बस वहां पर एस लिखना था, बस एन की जगह एस।
सेम सिचुएशन है, बताओ। तो ये सब जो क्वेश्चंस है ना, बड़े एक्चुअली मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच के हैं। मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच का मतलब है कि बहुआयामी है, बहुत सारे टॉपिक्स जब आप पढ़ लोगे तो उस समय इसको कर पाओगे। जैसे फॉर एग्जांपल एक आपको यहां ट्राई से लाना चाहिए चैप्टर जिसका नाम है त्रिकोष। यहीं से आपका टॉपिक निकल के आता है विंड, है ना, कौन सी? प्लानिटरी विंड, जिसे कहते हैं ग्रहीय पवने। पढ़ा है? ग्रहीय पवने क्या होती हैं? जो पूरे ग्रह पर चलती हैं, पूरे प्लानेट पर चलती है, उसको ग्रहीय पवने कहते हैं। उसी में क्या आता है? ट्रेड विंड्स, उसी में वेस्टर्ली विंड, और उसी में, और यहां इफेक्ट कौन सा दिखाना है हमें? ट्रेड विंड के इफेक्ट को वहां पर शो करना है। अभी बच्चे ने बोला ना एक कि सपोज करो ये अफ्रीका है, राइट, अफ्रीका है मान लो, यहां से इक्वेटर जाती है, ट्रेड विंड ऐसे आ रही है ना, ऐसे आती है, तो ईस्ट में इसने बारिश कर दिया, लेकिन आगे फिर कैसे आएगा? कॉन्टिनेंट से आएगा। कहां से आएगा? तो कॉन्टिनेंट पे तो मॉइस्चर कम है ना, पानी कम है, तो ड्राई हो जाएगा। ड्राई होने की वजह से यहां रेनफॉल कम करेगा, तो ये कंपोनेंट वहां से निकल के आएगा। एक और बात है, 0 डिग्री मतलब इक्वेटर, 30 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री, यहां से एयर राइज करती है, पता कि नहीं पता? इक्वेटर के पास से एयर ऊपर उठती है, है ना, फिर 30-35 पे जाके नीचे गिरती है। जब एयर राइज करेगी तो बादल बनेगा, हवा जब ऊपर उठती है तो बादल बनता है, बादल बनने से बारिश होगी, है ना। यहां बादल बनता है और बारिश होती है, राइट। यहां पर बारिश होगी, और यहां पर बारिश, क्लाउड बनेगा यहां। जब एयर सबसाइड करती है ना, air subsidence cannot play role in rainfall because of no chances for formation of clouds. बादल बनने कोई चांस नहीं, इसलिए यहां पर <clears throat> यह बात बन जाती है। कोई दिक्कत? यहां पर एयर सबसाइड कर रही है, यहां पर भी एयर राइज करती है 60-65 पे भी, फिर यहां पोलर के पास में और यहां सबसाइड करती है आके। तो दूसरा एरिया क्लाउड का ये है, यहां बारिश होगी ज्यादा, और इस जगह पर बारिश नहीं, मत बोलना कभी भी, है ना, लो रेनफॉल। क्या हुआ? इसको क्या कहते हैं? Hadley cell. क्या कहते हैं? हेडली कोस। तो इस क्षेत्र में बारिश कम होगी, तो चाहे नदर्न हेमिस्फीयर हो या सदर्न हेमिस्फीयर, दोनों में एयर क्या करेगी? सबसाइड करेगी। तो एक पॉइंट तो ये हो गया, डेजर्ट 20 से 30 के बीच में बनने के कारण। दूसरा जो ट्रेड विंड है, है ना, ईस्टर्ली ट्रॉपिकल विंड भी कहते हैं इसको, या ट्रेड विंड भी कहते हैं। Trade wind reaches with low humidity in the west, due to which amount of rainfall is very low. Desert बन गया यहां पर और यहां डेजर्ट बन गया। दो कारण बता दिया। तीसरा, there is presence of cold oceanic currents along the western part of continent. Humboldt current का नाम सुना है? हम्बोल्ट या पेरू करंट का नाम और साउथ अमेरिका के वेस्ट में है वो। साउथ अमेरिका के अटकामा को बना दिया उसने। किसको बनाया? अटकामा। नॉर्थ में, नॉर्थ अमेरिका के वेस्ट में कौन सी कोल्ड करंट है? ठंडी जलधारा, कैलिफोर्नियन कोल्ड करंट है ना। और अफ्रीका के वेस्ट में एक है कैनारी, नीचे है बेंगुला। अफ्रीका के साउथ में वेस्ट में बेंगुला है।
समझ आ रहा है जी? ऑस्ट्रेलिया के वेस्ट में Australian, west Australian cold current, Australia के पश्चिम में, कोई दिक्कत? तो जब ठंडी जलधारा होगी तो उसका क्या इफेक्ट होगा? ठंडी जलधारा का इफेक्ट क्या होगा? कुछ होगा कि नहीं होगा? बताना पड़ेगा ना कि ठंडी जलधारा क्या कर रही है। ठंडी जलधारा पहली बात ठंडी होगी ना, ठंडी होने मतलब टेम्परेचर कम होगा, ठंडी होने का मतलब टेम्परेचर कम होगा। एक्चुअली मैं इस तरह से इसलिए पढ़ाता हूं ना कि मुझे आपका दिमाग चलाना है बस। आपका दिमाग चल गया तो फिर मेरी जरूरत खत्म। और मैं हमेशा कोशिश ये करूंगा कि मेरी रिक्वायरमेंट धीरे धीरे कम होती जाए आपके लिए, है ना। तो क्या बोला मैंने? ठंडी जलधारा है तो टेम्परेचर उस एरिया में कम होगा, मतलब कोल्ड वाटर कंडीशंस लाई करेंगे। उससे क्या होता है? जब ठंडी जलधारा होगी, टेम्परेचर कम होगा, तो एयर क्या करेगी? नहीं, राइज नहीं करेगी, एयर कॉम्पैक्ट होगी, एयर कॉम्पैक्ट होगी, इकट्ठा हो जाएगी, उसकी वजह से भारी होगी। ठंडी होने से कॉम्पैक्ट, भारी, फिर अर्थ ग्रेविटी उस क्या करेगी? नीचे की तरफ खींचेगी। और जब हवा नीचे उतरती है, वायु जब नीचे उतरती है तो बादल नहीं बनते, और बादल नहीं बनेंगे तो बारिश भी नहीं होंगी। So there is the rare chances for the formation of clouds along the western margins of the continent near 20 to 30 degree latitudes because of presence of cold oceanic currents, which is responsible for reducing the temperature, compaction of air and subsiding of it. Ultimately, rarely clouds form and results into exceptionally rainfall. Hindi में इससे पहले बोल रहा था वही इंग्लिश में बोला, जो पहले समझा रहा था हिंदी में वही इंग्लिश में बोला है। ये कारण है कि जो गर्म मरुस्थल है महाद्वीपों पर 20 से 30 के मध्य और पश्चिम भाग में पाए जाते हैं। 20 से 30 के मध्य एवं पश्चिम भाग में पाए जाते हैं। अब बताओ, क्वेश्चन टफ लग रहा है?
टफ नहीं ना। इसका मतलब क्या है कि टफ वो है जो हम नहीं जानते, और जो हम जान गए। सबसे टफ लोगों को लगता है मानसून, पढ़ाऊंगा देखना। मानसून पढ़ने के बाद आपको ये दिमाग लगाना होगा कि हम कैसे भूलें इसको। अब नहीं, सही कर रहा हूं, मजाक नहीं कर रहा। मानसून पढ़ने के बाद उसको भूलने के लिए सोचना पड़ेगा कैसे भूलें, क्योंकि मैंने शुरू क्लास में बताया था कि हमारा जो ब्रेन है वो एनालिटिकल होता है। अगर एनालिसिस के साथ कोई चीज पढ़ी जाएगी तो जाके सेट हो गया, और अगर रटा हमने तो भूल जाएंगे उसको। आपने इसको समझा, मैं ऐसा सोच रहा हूं कि आपको मैंने समझाया है, है ना, और ये आपने अगर समझ लिया तो नहीं भूलोगे, और अगर सुन लिया है तो भूलने की संभावना बहुत भारी है कि भूल जाओगे, इसकी संभावना सबसे ज्यादा 99% प्रोबेबिलिटी भूल जाओगे अगर सिर्फ सुना है तो। और अगर इसको समझ लिया है तो 99% प्रोबेबिलिटी है कि नहीं भूलोगे। ठीक है जी। तो इस तरह से पढ़ाई करनी। अब बताओ कि टफ है आईएएस बनना? टफ है? आसान है, और बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है। बस हमारा सोचने का जो एटीट्यूड है, एटीट्यूड जो है वो थोड़ा सा परिवर्तित करना होगा। किताब में जो लाइन लिखी हुई है वो रॉ मटेरियल है। मुझे ज्योग्राफी पढ़ाने के लिए ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई, किताब ज्ञान से प्राप्ति हुई, किताब से ज्ञान की प्राप्ति हुई। ठीक है जी। और किताबें पढ़ा, सीखा, समझा, आपको पढ़ा रहा हूं। जो किताब में दिया है रॉ मटेरियल है, मेरे लिए भी और आपके लिए भी। जब उसको हम प्रोसेस करेंगे तो बताओ, जब उसको हम प्रोसेस करेंगे तो प्रोडक्ट बन जाएगा, प्रोडक्ट यूजेबल होता है, आप विकसित हो जाएंगे। तो क्या करना है? रॉ मटेरियल को प्रोसेस करना है। जो किताब में लिखा है उसको लाइन नहीं समझना है, उनके सभी वर्ड्स को एनालिसिस करना है। और ऐसे पढ़ना सीख गए तो आपको कोई नहीं रोक सकता।
नए साल की शुरुआत bhoomi IAS के साथ। अपने सपनों को करें साकार, ज्वाइन करें bhoomi IAS का नया बैच। प्रवेश प्रारंभ है। आप प्रवेश प्राप्त करने हेतु तथा अपना रजिस्ट्रेशन कराने हेतु हमारी संस्था में विजिट कर सकते हैं। हमारा पता है Vrindavan Yojana, Lucknow.
अधिक जानकारियां प्राप्त करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर आप हमें कॉल या मैसेजेस कर सकते हैं। Bhoomi IAS के पूरे परिवार की ओर से आप सभी को 9 वर्ष 2022 की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।